देश द्रोह खानून पर लॉग कमिशन यानि की विधी आयोग ने अपनी रिपोर्ट गुरुवार को केंद्र सरकार को सौब दी है उसका कहना है कि देश द्रोह से निपटने के लिए IPC की धारा 124-A को बनाय रखने की आविशक्ता है हलाकि रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि प्रावधान की उपयोग को लेकर ज्यादा इस पश्टता के लिए कुछ संशोधन की जा सकते हैं सरकार को सौपी गई रिपोर्ट में आयोग ने कहा कि धारा 124-A के दिरुपयोग पर विचारों का संग्यान लेते हुए ये अनुशनसा करता है कि उन्हें रोकने के लिए केंद्री के ओर से दिशा निर्देश्ट जारी किये जाए खानून मंत्री अरजुन राम मेगवाल को लिखे अपने कवरिंग लेटर में 22 में लो कमिशन के अध्यक्ष जस्टिस रितु राज अवस्ती सेवा निवरित ने कुछ सुझाओ भी दिये हैं इसमें कहा गया कि आईपीसी की धारा 124 है जैसे प्रभधान के अनुपस्थिती में सरकार के खिलाब दंगा भड़काने वाले किसी भी अभिवक्ती पर निश्टित रूप से विशेश खानूनों और आतंगवाद विरोधी खानूनों के तहत मुखदमा चलाया जाएगा भारत में मौझूद जमीनी हकिकत से आके मूंद लेने की तरहा होगा। यूनियन आफ इंडिया ने सुप्रीम कोट को आश्वासन दिया कि धारा 124 ए की फिर से जाच कर रहा है और अदालत ऐसा करने में अपना समय बरबाद नहीं कर सकती है। उसी के अनुसार शीर्ष उठाने से परहेस करने का निर्देश दिया। इसके अलावा ये भी निर्देश दिया कि सभी लंबित परीक्षणों, अपीलों और कारिवाही को इस्थगित रखा जाए। रिपोर्ट में बताया गया कि इसे निरस्त करने से देश की अखंडता और सुरक्षा पर प्रभा पड़ सकता है। अक्सर कहा जाता है कि देश द्रोह का अपराद और अपनिवेशिक विरासत है जो अंग्रेजों के जमाने पर आधारित है। जिसमें इसे अधिन्यमित क्या गया था विशेश रूप से भारत के सुतंता सेनानियों के खिलाफ इसके उप्योग के इतिहास क को देखते हुए कि ये बात कही जाती है। लेकिन ऐसे में तो भारती खानूनी प्रिणाली का सब्कून भाचा एक ओपनिवेशिक विरासत है। केंदर सरकार देश द्रोह कानून में संशोधन की तयारी कर रही है। इसे लेकर संसत के मानसून सत्र में एक प्रस्ताव भी लाया जा सकता है। केंदर ने सुप्रेम कोर्ट में बीती एक माई को भी इसके बारे में जानकारी दी थी। सरकार का कहना है कि 124 एकी समिक्षा की प्रिकरिया आखरी चरण में हैं। बता दें कि खानून की वैधता को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुप्रेम को कारवाही में जांच जारी ना रखें। जो केस लंबित हैं उन पर यथा इस्थिती बनाई जाए। ब्यूरो रिपोर्ट नई दिल्ली